दीपम जोती परम जोती दीप जोरतिर जनादना अर्थात सनातन संस्कृति में परातह एवं सायम के अराधना का विशेश महत्व है परातह सायम दीप प्रजलित कर मंत्र का जाब करने से भगवान शीग रही प्रसन होते है जीवन में सकरात्मक उड़जा प्राप्त होती है और घर में सुक सम्रिधी आती है शुब आरोग्य और एश्वर्य देने वाले वैमनस्य भावों को नाश करने वाले दीप के प्रकाश को नमस्कार हिंदु धर्म में अगनी का विशेश महत्व है अगनी को देवता का इस्थान दिया गया है किसी भी प्रकार का शुब कार्य हो या पूजा अथवा अनुष्ठान करना हो सबसे पहले दीपक ही जलाया जाता है दीपक शुब मंगल और कल्यान कारक है हिंदु धर्म में अगनी का विशेश महत्व है अगनी को देवता का इस्थान दिया गया है किसी भी प्रकार का शुब कार्य हो या पूजा अथवा अनुष्ठान करना हो सबसे पहले दीपक ही जलाया जाता है दीपक शुब मंगल और कल्यान कारक है चाहे मंदिर हो या घर में बने पूजा घर हर स्थान पर पूजा के लिए घी या तेल का दीपक अवश्य जलाया जाता है दीपक जलाने की परंपरा अत्यन्त प्राचेन है जिसके पीछे कुछ धार्मिक और वहग्यानिक कारन भी है यहां मान्यता है कि अगनी देव को साक्षी मान कर उनकी पस्थिती में कियेकार या अवश्य सफल होते हैं इसलिए किसी भी देवी देवता के पूजन के समय दीपक चलाया जाता है कहते हैं कि दीपक प्रजलित करने से घरों से नकारात्मक दूर होती है और सकारात्मक उर्जा का आगमन होता है इसके साथ ही दीपक को अज्यान के अंधकार को दूर करने वाले प्रकाश का प्रतिक भी माना गया है जिसके पीछे ये धारना है कि हम अपने जीवन में फैले अज्ञान रूपी अंधकार को ज्ञान रूपी प्रकाश से समाप्त कर सकते हैं। एक धार्मिक मान्यता यह भी है कि जिन घरों में नियमित रूप से सच्ची श्रग्धा से दीपक जलाया जाता हो वहां दरिद्रता, कनाश और माता लक्ष्मी कवास होता है। वह ज्यानिक यानि साइंटिफिक डृष्टी से देखा जाए तो प्राचिन समय से ही गाई के घी से दीपक जलाने की परंपरा चलती आ रही है। इसके पीछे ये कारण है कि गाई के घी में रियाउनुओं को दूर करने की शमता होती है। घी जब अगने को संपर्क में आकर जलता है तो वादावरन को स्वच और पवित्र बनाता है। इससे वायू पडूशन भी समाप्त होता है। घरों और मंदीरों में दीपक जलाने से एक स्वच उर्जा की प्राप्ती होती है। लोग रोगमुक्त होते हैं और वादावरन स्वच होता है। हवा हलकी हो जाती है जिससे सास लेने में आसानी होती है। घी के अतिरिक सरसों के तेल के दीपक भी जलाये जाते हैं। कहते हैं कि सरसों के तेल में ऐसे तत्व होते हैं जो वातावरन में उपस्थित विशैले यानि पॉईजोनेस एलेमेंट्स को खतम करने की शक्ती होती हैं। सबसे पहले पत्थर के दिये बनाए गए थे। धीरे धीरे मिट्टी के बनने लगे। उसके बाद पीतल, लोहा, चांदी ऐसे कई रूप में दिये बनने लगे। दिया बिलकुल उसी तरह का पात्र है जैसे मनुश्य का शरीर है। हमारा शरीर भी एक पात्र है, जैसे हम संभाल कर दिये के पात्र तयार करते हैं, वैसे ही अपनी देह को संभालना होगा। शरीराम प्रकाश का प्रतीक है, दिये की रोशनी से संदेश मिलता है कि हमारे भीतर रावन रूपी अंधेरे का विनाश होगा, अगनी का एक और रूप है लगन व निश्पतिता। दिवाली पर ये संकर्पनी जीवन कितना भी कठिन क्यों न हो। लक्ष के प्रती हमारी लगन तूटनी नहीं चाहिए। दिया वह पात्र है जो स्वयम को जलाकर दूसरों का अंधकार दूर करता है। मनुष्य को भी देपक की तरह दूसरों के जीवन में जोती फैलाना चाहिए। और वक्त आने पर अपने लिए कुर्बानी भी देनी परती है। दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजन का अर्थ केवल धन से नहीं जोरा गया है। इसका अर्थ है आत्मजागरिती। आत्मजागरिती ही जोती है और जोती ही प्रकाश है जो आत्मा को अलोकित करता है। वानी को विराम देते हुए पूरे MBC टीम की तरव से आप सभी दर्शक्गन को दिपावली अभिनंदन।